आज जानते हैं संदिप सर ने उनकी सस्काइबर के लिए क्या किया उनका 24 मिलियोन सस्काइबर है मतलब 25 मिलियोन के असपास है अगर उन्होंने अगर मोनेडेजिन आउन करता तो उनका लाइफ में क्या चेंज़े जाता और कितना इंकम करता कम से कम 2-3 करो वो 2-3 करो पूरा की पूरा इंवेस्ट किया उनकी सस्काइबर के उपर चलिए कैसे है इंवेस्ट किया वो संदिप सर की मुझे सुन लेंगे हम इतना बारा सोचने वाला दुनिया पर और कितना लोग है कमेंट में बताईए और संदीप सर के लिए जिसका भी दिल में प्यार है तो कॉमेंट पे संदीप सर ग्रेट है ऐसा कॉमेंट में बताईए तो सब्चे पहले मुझे तो मेरा दिल से उनको बहुत प्यार करता हूँ संदीप सर को क्योंकि उनका इंस्पिरेशन बहुत लोगों के लिए हेलफुल है चलिए आज शुरू करते हैं उन्होंने क्यों उनका मोनेटरेशन और नहीं क्या और जो 2-3 करोद उन्होंने कैसे इन्वेस्ट किया वो भी उनका मुझसे सुन लेंगे चलिए फ्रेंस ज्याद वीडियोस की वो है 20-25 मिनित है तो उसमें मुल्टिपर चल सकती है तो देख करके मेरे अंदर लालच आया उसको आप सीधी सी कैलकुलेशन करोगे तो महीने का बनता है एक डेट करोड रुपे इतना मैं अपने दंदे से भी नहीं कमा रहा हूँ है उच्छी क्या करना है उ नियत क्या है कि मेरे पास में दो अप्शन्स है आज एक ये कि मैं एक इंसान के फाइदे के बारे में सोच हूँ है वो एक इंसान कौन है मैं हूँ तो मेरा फाइदा किसमें है उस बटन को आउन करने में जो एक घंटे का काम है 500 वीडियोस पे आउन हो जाएगा खट खट और लोको की बारे शिरूब इसमें किसका फाइदा हुआ एक का अगर मैं एड़ उन नहीं करता हूँ तो उसमें कितनों का फाइदा हुआ साथ करोर दियूस हो रहे हैं हर वीडियो पे अगर मल्टिपल टाइम चलती और एक मिनट भी वेस्ट होता एक वीडियो में क्योंकि ओने अभरेज मेरी डूरेशन क्या है एक वीडियो की 20 से 25 मिनट तो मान लेते हैं उसमें एक मिनट एड में चला जाता है तो क्या साथ करो है कि एक का फाइदा है या सब का फाइदा है